तू निकम्मा है, तू नालायक है, तू कोई काम का नहीं है, तू कचरे के ढेर में फेंकने लायक वो कूड़ा है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही एक किस्म का मेंटल टॉर्चर किया गया और उसके अगले दिन ही उस बच्चे का माँ को बुलाया गया और उन्होंने पूछा कि आखिर मेरा बच्चे ने कोई मिस्टेक कर दिया क्या, या या कुछ गलत कर दिया जो ना करना हो। और इस तरह से जब वो माँ वापस आई दोस्तों, जब वो वापस आई घर, तो ये ऑब्वियस होता है कि हम लोग पूछते हैं कि ओके मम्मी सो क्या बोले, okay mama so so what was the result, और टीचर कुछ बता रहे थे क्या था। तो वो बोला कि अरे कुछ नहीं, वो बात ये था ना कि तुम्हारा क्लास का परफॉर्मेंस से तुम्हारा टीचर इतना खुश हुआ कि वो वो मेरे को बुलाया और बोला कि आपका बच्चा इतना ब्रिलियंट है, इतना जीनियस है, he is such a you know great mind, he is such a brilliant personality, और ये आगे जाके बहुत बड़ा इतिहास रचने वाला है। जी हाँ दोस्तों, तो ऐसा करके बोला। वो बच्चा तो अंदर से मानो आउटब्रस्ट होने लगा खुशी से, ओ my God, मेरे को तो क्लास में सब दोस्त बोलते हैं कि तू कुछ नहीं कर पाएगा, तू कुछ नहीं कर पाएगा, पर मेरे बारे में टीचर इतना अच्छा बोला, अरे यार ये तो कमाल हो गया। उसका सेल्फ एस्टीम इतना हाई गया कि वो इतना मन लगा के पढ़ने लगा, वो इतना खतरनाक पढ़ने लगा, वो दस दस घंटा बारह बारह घंटा ना खा के ना सो के अपना खेल कूद ये सारा कुछ छोड़ के इतना लगन लगा के वो पढ़ाई किया, साइंटिस्ट बन गया। और दोस्तों तो आ, उनकी जो माता थी, और माँ का गुजरने का भी कुछ समय बीत चुका था, तो वो ऐसे ही घर में बैठा था और उसे अचानक से याद आया कि चलो मैं पीछे जाता हूँ और माँ का जो रूम था ना उसमें वो कुछ ऐसा ढूंढ रहा था कि चलो देखते हैं। तो वो कुछ अपना सामान ढूंढ रहा था, लेकिन उसे उस you know room के अंदर एक बॉक्स मिला दोस्तों, और उस बॉक्स के अंदर एक पेपर पड़ा हुआ था, एक एप्लीकेशन पड़ा हुआ था जो उसी स्कूल टाइम का था जब ये बच्चा छोटा था, बिल्कुल भी पढ़ने में अच्छा नहीं था। उस टाइम का वो आ, आ, वो वो पेपर, उसमें एक एप्लीकेशन और स्कूल का नाम लिखा हुआ था। तो जब उस एप्लीकेशन को उसने पढ़ा, उस बच्चे ने पढ़ा, तो उसके आंखों से आंसू आ रहे थे और and he was such a speechless कि वो अपने आप को रोक नहीं पाया। और दोस्तों पता है उस एप्लीकेशन में क्या लिखा था? जी हाँ, उस एप्लीकेशन में लिखा हुआ था कि आपका बच्चा निहायती गवार है और इसे दुनिया का, मेरा स्कूल क्या दुनिया का कोई भी स्कूल में आप इसे ले जाओ, इसका एडमिशन नहीं हो सकता, ये लाइफ में कुछ भी नहीं कर सकता, ही is garbage, dustbin में भी फेंक दोगे ना तो कोई इसे उठाएगा नहीं, ये ऐसा सड़ा हुआ कचरा। तो इस तरह से संबोधन किया गया था। और उस डब्बे को खोलने के बाद he was stunned. और दोस्तों मतलब एक तरह से बोलते हैं ना कि फ्रीज हो जाना। So he was mentally freezed और चारों ओर उस मतलब बस खामोशी खामोशी और आंखों से बस आंसू बह रहे थे, नदियों के तरह आंसू बह रहे थे आंखों से। तो माँ ने ठीक इसका अपोजिट कि आपका बच्चा तो जीनियस है, आपका बच्चा तो दुनिया में वो सब कुछ कर सकता है जो कोई नहीं कर सकता, ऐसा करके बोला था। और ये बच्चा इतिहास रचने वाला, ऐसा बेटा आपके टीचर ने बोला आपके बारे में। तो इस तरह से जो जो बताया, उस स्टोरी ने इतना इम्पैक्ट किया कि वो बच्चा पूरा पूरी अपना लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर दिया। तो दोस्तों, मोरल ऑफ द स्टोरी, कोई अधिकार नहीं बनता है किसी भी टीचर या कोई भी बच्चा या कोई भी सड़क चलते लोग या कोई भी ऐसा लोग जो भी कोई अच्छा कर रहा है, उसे जहाँ तक हो सके तो प्रमोट करो, उसे जहाँ तक मोटिवेट करो, इंस्पायर करो, पर कभी भी दोस्तों डीमोटिवेट मत करना, क्योंकि हो सकता है कि आपका एक डीमोटिवेशन उसे हमेशा के लिए बर्बाद कर दे। इसीलिए कोशिश बस यही रखना, अगर आप उसे प्रोत्साहन ना कर सको, मोटिवेट, इंस्पायर एंड इनकरेज मत कर सको, तो प्लीज़ उसे डिस्टर्ब भी मत करना, उसे डीमोटिवेट भी मत करना, क्योंकि क्या पता ये बच्चा कल इतिहास रच दे, ये बच्चा कल वो बन जाए जो कोई सोच भी नहीं सकता। तो दोस्तों, क्या आपको पता है जो बच्चा, जो माँ और जो स्कूल का एप्लीकेशन का जो कहानी मैंने बताया, वो साइंटिस्ट का नाम क्या आप बता सकते हो? अगर आप बता सकते हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताओ। लेकिन उस बच्चा का बच्चे का नाम मैं बता देता हूँ, और उस बच्चे का नाम हम सब कहीं ना कहीं लाइफ में जब स्कूल शुरू करते हैं तब भी सिखाया जाता है, तब बताया जाता है। और उस महान बच्चा का नाम है थॉमस अल्वा एडिसन। जी हाँ, वही थॉमस अल्वा एडिसन जिन्होंने दस हजार बार फेल होकर के बल्ब का आविष्कार किया। दोस्तों, सोच के देखो कि अगर हम लोग एक बार फेल हो जाते हैं तो पूरा डिप्रेस हो जाते हैं। और आज जिस बल्ब में हम पढ़ाई करते हैं, जिस बल्ब से आ, लोगों का इतना भला हो रहा है, ये इन्वेंशन उनका देन है। तो सोच के देखो उस पॉजिटिविटी में, उस इंकरेजिंग, मोटिवेटिंग एंड इंस्पायरिंग में कितना पावर है। एक महान हस्ती doctor A P J Abdul Kalam जो सर थे, उन्होंने बताया था कि अगर शुरुआत करना है तो हमें नर्सरी से केजी, एलकेजी और यूकेजी से करना होगा दोस्तों, क्योंकि रियल इन्वेंशन तो वहीं से शुरू होता है, रियल क्यूरियोसिटी तो वहीं से शुरू होता है। तो बस ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ और ऐसे ही इंटरेस्टिंग कहानी के लिए, ऐसे ही inspiring and motivating you know stories के लिए आप हमारे इस Scientist Chai Wala चैनल को subscribe कर सकते हैं और like करिए, कमेंट करिए और अपना प्यार बरसाइए खूब सारा।